हेलो दोस्तो आज हैं पढ़ने वाले हैं हिस्ट्री NCRT क्लास 9 का फर्स चाप्टर दा फ्रेंच रिवॉल्यूशन तो बिना किसी देरी के शुरू करता है तो ये चाप्टर हम लोग की पॉइंट के तरीके से समझेंगे तब हम लोगो ज्यादा अच्छे से समझाएगा तो से पहले समरी देख लेते हैं कि इस चाप्टर में टोटली बताया क्या गया है on the day of 14 जुलाइल 1789 पैरिस सफर्ट फ्रम लॉट ओ वॉइलेंस 14 जुलाइल 1789 को पैरिस में बहुत सारा वॉइलेंस हुआ तो ये वॉइलेंस किस वजे से हुआ उस दिन क्या हुआ था ऐसा क्य हो गया था जो वॉइलेंस इत्ता जाधा बढ़ गया तो ये सारे बाते हम जानें गया वाय पैरिस सफर्ट फ्रम वॉइलेंस तो हुआ क्या था कि उस दिन पूरे सिटी में ये रूमर्स पैल गया था कि जो किंग है वो जल्द ही अपने आर्मी को ये ओडर देगा कि वो उनको सोसाइटी के तरफ मतलब कि सिटी के तरफ भीजा था वोट पैपल देड आफ्टर एरिंग दिस ओडर तो जरूर लोग कुछ करेंगे आप जब उनको ये पताच लगा कि किंग हम लोग को मारने के लिए ओडर करने वाला है तो वो जरूर कुछ ना कुछ तो करेंगे तो हुआ क्या कि करीब 7000 में और वोमें एक डिसीजन लिये कि वो प्यपल मिलीशिया बनाएंगे कि जब आर्मी के जैसा गठन कर लें लोगसे प्यपल मिलीशिया कहते हैं और वो लोग ये निरनय जो किये थे वो टाउन हॉल के सामने किये थे वो लोग बहुत सारे government offices तोड़े थे लेकिन जो main था वो था Bastille जो कि एक prison था prison मतलब jail होता है और वो Bastille को सबसे mainly इसलिए तोड़े थे क्योंकि वो king का power दिखाता था king का जैसा मर्जी होता था वो वैसे किसी को भी उसके अंदर भर देता था बिना किसी arrest warrant के या बिना किसी वज़े से अगर को किसी की बात पसंद भी नहीं आती थी तो वो उसे उसमें भर देता था इसलिए बैस्टिल को सब को हेट करते थे the commanders were killed and the prisoners were released वहां के जो commander थे मतलब कि वहां के जो दरोगा थे मतलब मार दिये रहे थे और जो prisoners थे मतलब वहां साथ ही prisoners थे पर उनको release कर दिया गया था जब बैस्टिल का रिस्ट्रक्शन हो गया जब वो पूरा तूट चुका तो वहां के जो वो stone के fragments थे जो कि वहां के जो टूटा टूटा जो stones थे वो सब market में बिखने लगे as a memory क्योंकि लोग वो चाते थे कि जब उनके next generation आये तो वो इचीज उन लोगों को बता पाए कि हम लोग बैस्टिल की लडाई के तर समय में थे अब हम लोग पढ़ेंगे friend society during the 18th century तो फ्रांस में उस समय लूइस 16 जो कि एक बॉर्वन फैमिली से थे बॉर्वन आप बिस्किट मा समझेगा बॉर्वन एक फैमिली था तो वो जब लूइस 16 थे वो फ्रांस के king थे और वो जब 20 साल के ही थे तभी उनकी शादी एक Austrian प्रिंसेस से हो गई थी तो फ्रांस का जो उस समय जो ट्रेजर था जो एक खजाना होता है हर एक देश के पास तो वो जब फ्रांस का उस समय खजाना था वो पूरा का पूरा ड्रेंड आउट था मतलब उसमें बहुत कम पैसा था क्योंकि फ्रांस 13 American colonies को अपना independence प्राप्ट करने में help किया था बृतेन से बृतेन एक common enemy था सबका क्योंकि बृतेन उस समय बहुत ही ज़्यादा developed होने लगा था तो सबको पसंद नहीं आता था और बृतेन किसी से ज़्यादा import-export का business भी नहीं रखता था तो वो जो city था पारिस वो लगभग दो liver लिवर वहां का currency हुआ करता था जो कि आगे चलके बैन कर दिया गया था वो लगभग दो liver का debt में था, debt होता है उधार क्योंकि वहां के जो lenders जिनोंने उन्हें पैसा दिया था city को वो जान रहे थे कि अब king के पास पैसा नहीं है तो इसलिए वो उस मौके का फाइदा उठाने के लिए 10% interest loan पर लगाने लगे, पहले वो कुछ 2-3% लगाते थे, पर जैसे ही उन्हें पता चला कि king के पास पैसा बिलकुल भी नहीं है, वो इस समय का फाइदा उठाने लगे, और लगबग 10% loan पर interest गेन करने लगे तो king को जो अब basic needs था लोगों का वो तो पूरा करना ही होगा ना, तो जैसे देख ली जगी government offices है, उनको run करना ही होगा, जो city का maintenance है, वो करना होगा, जो भी judiciary का से related है, वो करना होगा, king को अपना पूरा महल का maintenance रखना होगा, और भी बहुत सारे needs होते हैं लोगों के, वो सारे fulfill करने के लिए उसको पैसा तो चाहिए होगा, और उसके पास पैसा बिल्कुल भी नहीं था, वो उसका treasure बिल्कुल drain out था, तो वो force हो चुका था, कि वो अब tax लेना शुरू करे, पर इस समय गलत बात ये क्या हो गई, कि जो third state था, मतलब जो सबसे गरीब state था, उसको ही बस tax देना था, और किसी को tax नहीं देताना था, देखिए first state था clergy, clergy में आते थे जो बड़े-बड़े church में, priest सब रहते हैं वो, दूसरा था nobles, nobles में आते थे judiciary related या फिर जो educated member थे, और third state में आते थे जो poor member, कुछ-कुछ उसमें जो minority थे, वो educated थे, बट वो बहुत ही जादा कम हिस्सा था, तो उस समय 90% जो population था, वो peasant का था, लेकिन उसमें से बस 30% ऐसे लोग थे, जिनके पास उनका खुद का land था, और जो rest 60% थे, वो work करते थे clergy और nobles के field में, या फिर land में आप कह सकते हैं, clergy जो थे, clergy और nobles थे, वो लोग अपने आपको बहुत ज़ादा upper group के मानते थे, क्योंकि उनको certain privileges जिस मिलते थे, birth से ही, तो वो लोग भी जो third states थे, उनसे tax लेते थे, देखें, ये बात तो बहुत गलत हो गई ना, किसी को अब जिन्दगी जीने के लिए भी tax देना पड़े, तो फिर वो क्यों यहाँ आया है, तो वो जो tax लेते थे, उनका नाम था tides, और जो tax जो king को देना पड़ता था, उसका नाम था tally अब हम लोग देखेंगे struggle to survive, तो जो फ्रांस का population था, वो 23 million से 28 million हो गया, 1715 से 1789 के दौरान, तो लगभग राक लीजिए कि हम लोग के देश से 2 करोर and 80 lakh something, वो लोग का, हम लोग के देश से नहीं, हम लोग के मतलब जैसे हम लोग के currency गिना जाता है, उससे उन लोग का population रख लीजिए कि लगभग 2 करोर and 80 lakhs था, तो जो वहाँ का demand था foot grain के लिए वो obviously raise होगा, क्योंकि जब लोग बढ़ेंगे तो भूग भी बढ़ेंगी, लेकिन वहाँ के जो workers थे, उनके जो wages थे, मतलब उनको जितना भी पैसा मिलना था, वो एक fix था, मतलब अगर ज्यादा sale हुआ, तो भी उनको उतना ही wage मिलेगा, और अगर कम production हुआ, या कम give and take का relation हुआ, तो भी उनको उतना ही मिलेगा, और इसकी वज़े से substance crisis हो गया, और यह जो substance crisis था, वो होता है कि एक extreme situation जिसमें जो आपका livelihood है, मतलब जो आपको जिन्दगी जीने के लिए एक दिनम नेसेसरी है, वो भी danger में आ जाना, और यह चीज़ फ्रांस में बहुत ही जादा used to हो गई थी, old regime के दोरान, old regime को मतलब होता है कि जब फ्रांस की जो late 18th century थी, उसको describe करने के लिए हम लोग the old regime term use करते हैं, तो अब जब यह सब दोरान हो रहा था कि population rise हो रहा था, फिर third state पे इतना जादा tax देना पड़ रहा था, जिन्दगी जीने के लिए भी, तो इस दोरान देखा गया कि middle class का growth होना शुरू हुआ, मतलब जो ना ग इस दोरान जब middle class growth कर रहे थे rapidly, वो अपना पैसा कमाते थे import और export का business से, और जो कुछ member थे third states के, वो educated थे और वो believe करते थे कि कोई भी ऐसा इंसा नहीं होना चाहिए, जो बस अपना birth से privilege उठाए, बलकि वो यह believe करते थे कि जो एक person जो है, वो अपने merit के वज़े से judge किया जाना चाहिए, ना कि उसके पैदा होने के कारण, तो यह जो import-export का business करते थे, वो होता क्या था, कि आप जैसे मान लीजिए कि कोई product इंडिया में बना रहे हैं, और आपके पास उसका production जादा है, तो आप उसको दूसरे country में, जैसे आप America भीज सकते हैं, आप उसको अमेर थोड़े-थोड़े members of middle class के थे, वो उठेने लगे थे, क्योंकि जो third states के भी जो पढ़े लिखे थे, वो लोग भी थोड़े middle class जैसे ही थे, और उनका ये मानना भी था, और वो लोग बहुत ही ज्यादा एक अच्छे नागरिक थे, वो लोग जानते थे कि क्या-क्या हम लो बात हो रहा है, हम लोग के साथ, जिन्दगी जीने के लिए भी tax देना पढ़ रहा है, तो इस दोरान देखा गया कि philosophers जो थे, उनका रोल बहुत ही ज्यादा था, तो जॉन लॉक एक philosopher थे, वो अपने book two treaties to government में लिखे थे, कि सब के लिए equal law होना चाहिए, और कुछ basic rights होना चाहिए सभी लोगों को, तो ये बात तो बिल्कुल सही थी, क्योंकि अब basic rights जैसे right to freedom है, right to live है, right to speech है, opinion है, तो ये सब तो जरूरी है सभी के लिए, क्योंकि ये सब एक ऐसा rights है, जिसको सब को चाहिए होता है, और law के सामने एक मलब समानता वो तो बहुत जरूरी है, क्य उन्होंने एक idea दिया, वो एक book नहीं किये थे, वो एक newspaper में लिखे थे, कि जो people और representative होते है, मतलब जो government है और जो people है, वो लोग के बीच में बात चीत होते रहना चाहिए, एक social contract होते रहना चाहिए, फिर एक Montesquie, ये idea दिये कि power का जो होता है, वो division करना चाहिए, legislature में, executive म तो ये सारे philosophers का role is freedom struggle ये मुनार्की से दूर होने के लिए बहुत ज़ादा बड़ा था, इनके जो idea थे, वो बहुत ही ज़ादा discuss होने लगे, coffee shops, wine shops और पूरे city में almost ये बहुत ही ज़ादा discuss होने लगे, और people जो थे, वहां के लोग जो थे, वो और ज़ादा frustrated हो गया, कि अब उन पर debt ज़ादा था, उन पर उधार ज़ादा था और वो एक fixed amount of time में देना पड़ता है tax ताकि उनको और उस पर percentage प्लस ना हो, तो इसलिए tax बढ़ते जा रहा था, तो वो जो people पर जो tax increase हो उनसे वो और ज़ादा frustrated हो गया, और जो इसका result हुआ, वो protest में बदल गया, अब आता है outbreak of the revolution, मतलब जब इतना कुछ हो रहा था, तो कुछ ना कुछ तो outbreak, मतलब कुछ ना कुछ तो उसका productivity है, वो तो निकले गा ही, तो जब 5 मई के दिन assembly, जो कि बस king के पास था वो power कि वो कभी भी organize कर वा सकता था, तो वो जो assembly था, states general का, उन लोग को बुलाया गया था, क्योंकि जो king था, उसको first और second state के से जो proposal था, वो pass out करवाना था, तो first, second and third state तीनों के साथ, तो जो वो first और second states थे, उनके 300 representative थे, जो कि रोज में बैठा दिये गए थे, एक दुसरे को face करते हुए, और जो 600 representative था third states का, उनको बोल दिया गया था, कि आप खड़े ही रह जो वहां के किसान थे, गरीब, जो artisians थे, जो art करते थे, women, बच्चे, ये लोग को आना allowed नहीं था, पर उनके जो demand थे, वो letters में लिख के आ गए थे, 40,000 letters, तो आप सोचिए कि 600 members, 40,000 letters, मतलब कैसे हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, वो obviously, और आप यहां पे भी discrimination देख सकते हैं कि first or second states के लोगों को बैठा दिया गया है, बलकि जो 600 representative है, उनको बोल दिया किया, अब खड़े रही है, तो जो third states था, वो demand किया कि सभी के लिए एक vote का policy होना चाहिए, लेकिन ये जो proposal था, वो reject कर दिया गया था, king से, उसे समय, तो फिर वहां के जो लोग थे, third states के, व होता क्या था कि first or second states के लोगों को one vote रहता था, कि वो particularly एक vote एक इंसान, लेकिन जो third states का था, उसका एक इंसान का vote आधा हुआ करता था, तो आधा आधा करेगा, तो मतलब अगर सब एक जगह भी vote कर ले तो 300 vote ही आएगा, और वैसे वो लोग का तो लगबग 300 vote ही आएगा, तो मतलब problem होने का chance था और ये एक basic human right भी है democracy का कि सभी को एक vote और एक each होना चाहिए, तो वो लोग जब protest करने लगे, तो 20 जुलाई को वो लोग अपने आपको national assembly declare कर दिये, और वो demand किये कि एक constitution होना चाहिए फ्रांस के लिए, जो कि monarch का power, जो king है, उसका power limit करे, और इसका जो लीडर था, वो मीरा ब्यू और अबी साई था, इसके नाम्स और spelling साब बहुत अच्छे से याद रखेगा, क्योंकि इस टाइप के question exam में obviously आते हैं, तो वो जो मीरा ब्यू था, वो था, बिलॉंग करता था एक noble families, और वो ये मानती भी थी, कि third state जासा कुछ है नहीं, ब मतलब आप देखिए कि कुछ-कुछ ऐसे लोग थे, जो उस समय जान रहे थे, कि जो भी हो रहा है, सोसाइटी में वो गलत हो रहा है, सब को एक basic human right होना चाहिए, और ये बहुत जादा जरूरी है, एक democratic country के लिए, और उस समय होता क्या था, कि democracy जैसा कुछ भी चीज कहीं प 10% जानता था, तो इस समय जो nobles family और clergy families थे, उसमें से भी बहुत लोगों ने third state की मदद की, क्योंकि जब तक कोई आदमी आपकी, मतलब जैसे अब माल लीजे कि अब जैसे अंग्रेजी राजे, अंग्रेजों ने हम पे राज किया, तो जब उनका राजे खताम हो रहा था, तो उसमें से बहुत सारे अंग्रेज ऐसे थे, जो की इंडियन का help किये थे, ताकि वो लोग independence गेन कर पाए, तो मतलब जब तक कोई powerful group है, और कोई एक minority group है, जब तक वो powerful group का कुछ member उड़ करके, हम लोग का help नहीं करेगा, तो हम लोग के लिए बहुत problem हो जाता है, कि हम ल जीत ले और वैसे जगापे जहां का king का एक मात रूल है, अब इसके बाद हुआ क्या कि जैसे जैसे ये सब जब बिजी था constitution फ्रेम करने में, तो हुआ क्या उस दोरा उनकी bad harvest हुआ, उस समय बहुत ही ज़्यादा गंदा सूखा पढ़ गया था, सूखा नहीं पढ़ गया आक्चुली हुआ क्या था कि वहां पर रेन बहुत ही ज्यादा पढ़ रहा था, तो वहां का जो रेन ज्यादा पढ़ने के कारण जो harvest नहीं हो पा रहा था, उसके कारण जो bread का price था, जो कि majority people खाते थे, वो उनका जो day to day like खाने का था, वो बहुत ही ज़्यादा इंडेंज में उन्होंने वो में क्यू में निकाल दिया, तो फिर उनलों को गुस्सा आ गया, जब इंसान के पेट में भूख रहेगा, तो फिर वो जरूर कुछ ना कुछ तो कर ही देगा, क्योंकि विनाश काले विपरेत बुद्धी, तो वो लोग क्या की, तो सारे के सारे shops थे, उन लोग भी उनको आकर के जोईन की, वो लोग बहुत सारे government offices तोड़ दिये, क्या उन्होंने बहुत सारा ऐसा कागर्स, डॉक्यूमेंट्स जला दिया, जो की important थे वो city के लिए, जो government officials के house थे, वो जला दिये, बहुत सारे लोगों को जला दिया उन्होंने, क्योंकि वो लोग कैसे खाएगा कोई इंसान जब जिसके पास bread खरिदने का पैसा ही नहीं है, जिसको tax भरने में ही ज्यादा समय चले जाता है, तो वो अपना पिट कैसे भरेगा केक को, अगर माली जेक कि bread 20 रुपया का है, तो केक 200 रुपया का हुगा, तो obviously 180 रुपी मैटर्स, मतलब ऐसा यह ऐसा था, हम बस आपको एक बता दिए, एक आपकी आप अच्छे से समझ पाँ, तो इस दौरान हुआ कि बहुत सारा rumors भी पहला, जब भगदर होता है, तो बहुत सारा rumors पहलता ही, कि अब king हम लोगे साथ, क्या, मतलब fire कर देने के लिए, अब order करेगा, फिर हम लोग के को जला देगा, ये कर देगा, वो कर देगा, तो इसमें क्या हुआ, बहुत सारे दंगे हुए, तो बहुत सारे दंगे हुए, कुछ दिन चलते रहा, उसके बाद कुछ दिन बाद जब हो national assembly जो declare किये थे, उनको king ने एक recognition दे दिया, कि वो सच में national assembly है, और वो लोग का जो demand था कि constitution को frame किया जाए, वो भी accept हो गया था, और 4 अगस्त को सारे के सारे privileges, जो कि clergy को मिलते थे, nobles को मिलते थे, या king को मिलते थे, वो सारे के सारे खत्म कर दिये गए, अब इसके दोरान क्या हुआ, कि जब constitution framing का order हो गया, जो कि power उसको limit करेगा, मोनार्क का, और जब ये सार बैस्टील तूड़ गया, government का office तूड़ गया, सारे चीज़ तूड़ गया, उसके बाद क्या हुआ, जब finally constitution frame हो गया, तो France जो था एक constitutional monarch था, मोनार्क मतलब होता है rule of king, constitutional monarch मतलब कि वो जो king था, वो एक constitution के तहत ही चलेगा, जब 1791 में जब framing of constitution complete हुआ, तो जो वो power था, वो divide हो गया था, legislature, executive and judiciary के बीच में, तो ये सारे के सारे आप देख रहे हैं, idea जो भी थे, ये philosophers के थे, और ये वाला जो था idea, वो था मॉन्टेस क्यों का, तो जो power of division था, वो हो गया, ये एक democracy धीरे धीरे आना शुरू हो गया जो कि वहाँ के leaders up elect होने वाले थे, वो indirectly होने वाले थे, leaders मतलब वहाँ के king जो up elect होने वाले थे, वो indirectly होने वाले थे, मतलब होता क्या था कि एक आपको group of people को vote कर रहा है, उस में से जिसको मानो उस में से कोई अपने आपको majority चुन करके अपने आपको king ya queen declare करतेगा, तो वहा के में थे जो कि 25 यह के अभव थे और वो जो टैक्स पे करते थे वो तीन दिन लेबर के वर्क से एकोर होना चाहिए वो ही अलाओ थे वोड देने के लिए और वो लोगो एक्टिव वोटर्स कहा जाता था तो आप देखिए कि सबसे पहले वो 25 साल पूरन होना चाहिए उसका उसके बाद फिर 3 days labor wages तो मतलब यह बहुत जादा heavy cost हो जाता है और जो remaining थे जैसे कि बच्चे हो गए फिर women's हो गए women's को तो बिलकुल right नहीं था वोट करने के लिए तो यह सब को passive voters कहा जाता था तो इस दोरान जब constitution frame हुआ तो कुछ certain rights जो होते थे वो भी लोगों को मिले जैसे right to life, right to freedom, right to speech, opinion, equality before law यह सारे के सारे लोगों को दिया गया था obviously अब जब constitution frame हो रहा है जब आप हमको कुछ भी आप अच्छा मेरे लिए करो गया है नहीं तो constitution frame कराने का क्या reason हुआ कोई reason नहीं है तो इसलिए ही यह basic rights बस एक मतलब समझोता था वो लोगों के साथ कि आप लोगों को यह दिया जाएगा और यह जितने भी basic rights थे यह सारे के सारे protected होते थे state से मतलब वो जो city है वहाँ के जो government है वहाँ को यह सारे rights सभी लोगों को अच्छे से प्राप्त हो रहा है इसको देखना था तो आगले chapter में हम इस chapter के आगे क्या part करेंगे यह chapter का first part था आप मेरे चैनल को like और subscribe करना ना भूले यह कि I am new to this YouTube world and I need your support